हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आप भी डिस्कॉर्ड एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हो और आप उसमें अपनी आईडी लॉगिन कर रहे हो पर आप अपना पासवर्ड भूल चुके हो, आपको याद नहीं आ रहा है, तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि पासवर्ड को फॉरगॉट और रीसेट कैसे करा जाता है डिस्कॉर्ड एप्लीकेशन में। तो यहाँ पे सबसे पहले एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए और आप यहाँ पे जिस नंबर से आपने आईडी बनाई थी वो नंबर एंटर कर दीजिए। तो हमने अपना नंबर एंटर कर दिया है। फिर यहाँ पे कहेगा पासवर्ड, तो पासवर्ड तो आप भूल चुके हो, तो नीचे की तरफ ध्यान दीजिए, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा फॉरगॉट your password, इस वाले पे टच करें, थोड़ा सा इंतज़ार करें और यहाँ पे आपने जो नंबर दिया है उस पर एक ओ टी पी आएगा जो कि छः डिजिट का होगा। तो यहाँ पे आप उस नंबर को चेक करिए जो नंबर आपका इसमें जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं अपना वो वाला नंबर जिससे ये आईडी बनी हुई थी। तो यहाँ पे हमारा ओ टी पी आ चुका है और अब यहाँ पे डाल देते हैं, आपको भी चेक कर लेना है। तो यहाँ पे हम डाल दिया है हमने ओ टी पी और ये वाला पेज आपके पास आएगा। चेंज your password पे आपको टच करना है और यहाँ पे कंटिन्यू इन ब्राउज़र पे टच करना है, थोड़ा सा वेट करना है और कुछ ऐसा पेज आपके पास यहाँ पे आ सकता है और आपको एक नया पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा ताकि आप नए पासवर्ड से इसको इस्तेमाल कर सको। तो यहाँ पे हम एक नया पासवर्ड एंटर कर देते हैं। तो हमने पासवर्ड डाल दिया है नया वाला। अगर आपको याद नहीं है तो ध्यान से पासवर्ड डालिएगा और एक सही पासवर्ड बनाइएगा। चेंज पासवर्ड पे आपको टच करना है, थोड़ा सा इंतज़ार करना है और कंटिन्यू टू डिस्कॉर्ड पे टच कर देना है। थोड़ा सा इंतज़ार करिए और यहाँ पर आपका जो डिस्कॉर्ड एप्लीकेशन है वो लॉगिन हो जाएगा और आपने जो नया वाला पासवर्ड बनाया है उसको इस्तेमाल करके आप अपनी जो आईडी है वो फिर से लॉगिन कर लीजिए। तो यहाँ पे हम करते हैं। तो हमने नए वाले पासवर्ड के साथ इसको लॉगिन कर लिया है। यहाँ पे लॉगिन कर देते हैं और हमारी आईडी जो है लॉगिन हो जाएगी। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।